नमस्कार, मेरा नाम Prateeksha है और आप देख रहे हैं The Lallantop का कविताओं से जुड़ा कार्यक्रम Ek Kavita Roz. आज के एपिसोड में हम आपके लिए लाए हैं चंद्रकांत देवताले की कविता। गजानन माधव मुक्तिबोध पर पीएचडी करने वाले देवताले इंदौर के एक कॉलेज में पढ़ाते थे। इनकी कविता में आपको समाज, साहित्य, संस्कृति से लेकर राजनीति तक सब मिलेगा। 2012 में चंद्रकांत देवताले को उनके कविता संग्रह पत्थर फेंक रहा हूं के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार भी दिया गया। आज Ek Kavita Roz में सुनते हैं चंद्रकांत देवताले की कविता चीते को जुकाम होने से। बच्ची पूछती है, पापा चीते को जुकाम हो जाएगा तो वो कहाँ जाएगा, क्या मांगेगा किससे, क्या ऐसा हो सकता है पापा? मैं कहता कुछ नहीं हूं, सोचता हूं इस्पात के बेहद सपनों को देखते देखते कितनी थक गई हैं आंखें, ईंट के भट्टों के पास बैठे बैठे तप गए हैं कितने दिन। अब बच्ची की सोच में ये जो जुकाम से पीड़ित है चीता, सचमुच होगा दयनीय बेहद, शायद अधिक खाने से हुआ होगा ऐसा। अब वो पूछती है, क्या चीता खांसता छींकता है? मैं कहता हूं हाँ, मैदान कांपते हैं, खो झन्ना जाती है, वन संकट में पड़ा हुआ शायद दावाग्नि की चपेट में आ जाए, सब कुछ। वो हंसती है पूछते हुए, क्या चीता माफी नहीं मांग सकता? उसके उपाय से चकित हो उठता हूं मैं। हाँ यही ठीक है, तो काठ की चिड़ियाओं, मिट्टी के वन्य पशुओं, देखो आज खुद चीता माफी मांगता है। बच्ची हंसती है मजे में, उड़ती चिड़िया जैसी कहती है, जाओ माफ किया चीते को, अब जुकाम ठीक हुआ उसका। मैं उसकी खुशी से स्तब्ध सोचता हूं, अब इसे कैसे समझाऊं कि गद्दी नशीन होते ही भयावह ढंग से हिंसक हो जाते हैं जब गिड़गिड़ाते हुए मेमने, तो ये तो चीता है, कितना भूखा हो जाएगा जुकाम ठीक होने के बाद।